नमस्कार दोस्तों कैसे हो दोस्तों दोस्तों मैं आज मेरे पास एक टेक्टर वाला पांच रुपे का नोट है तो उसके बारे में मैं चर्चा करूंगा किस परकार वो नोट हमारा बिखता है कितना प्राइज हमें मिलता है तो दोस्तों मैं आपको ये भी बताऊंगा जो वा प्षारी क्रेंस्य में चलता है क्योंकि अभी ये पांच रुपे में चलता है लेकिन दोस्तों कुछ समय में या अभी वाइरल मेशेज हो रखा है कि यह नोट आप गवर्मेंट को दीजिए और गवर्मेंट आपको इसके बदले लाखों रुपे देगी तो दोस्तों मैंने इसके बारे में सर्च किया और जाना कि इसमें ऐसा क्या खास बात है कि गवर्मेंट इस नोट को खरीदना चाहती है तो दोस्तों सबसे पहले इस नोट के पहलू देख लेते हैं दोस्तों इस तरफ देखते हैं तो महत्मा गांदी जी का फ सबसे बड़ा बात मेरे को सबसे जो अच्छा बात लगा वो यह है दोस्तों यहां पर टेक्टर दिखाए देता है टेक्टर के उपर एक किसान बेटा हुआ है और किसान वो अपना खेती का काम कर रहा है उससे भी बड़ी बात दोस्तों मैं आपको बताता हूँ इधर की हुआ हुआ सूरिय दिखाए देता है तो दोस्तों जाहिर सा है इसमें यही संदेश जो है हो सकता है इसी कारण हो यह नोट वाइरल मेसेज में बताया गया है क्योंकि किसान सुबह 6-6.6 के बीच में जो सूरिय उग जाता है उसी टाइम अपने खेतों में काम लग जाता है तो अब हम उसे बहुल से भी बात करेंगे और जानेंगे इस नोट का हकीकत इस नोट के बारे में इतना प्राइज के बारे में एक-एखर एक-एक पहलू जानेंगे दोस्तों तो मैं अभी उनसे बात करता हूं तब तक दोस्तों आप वीडियो को लाइक, सेर, कमेंट कर देना है हलो है हलो है हलो है दोस्तों कुछ टेक्निकल इस्यू हो सकते हैं नेट्रक के इसलिए उन्होंने उनका कॉल रिशीव तो कर लिया लेकिन आवाज नहीं आई फिर से हम ट्राइब करते हैं और जानते हैं एक एक चीज बोयर से किस परकार हमारा नोट खरीद लेता है हलो हाजी नमस्कार सर जी सर मेरे पास एक वाइरल मेंसेज आया था उसमें बताया गया था एक पांच रुपे के टेक्टर वाला जो नोट है उसके बारे में कुछ बताया गया था कि यह गोवर्मेंट खरीद रही है जी सर तो हमें बताया सर मेरे पास एक नोट है तो उसको मेरे को बेचना है कि आलो सब्सक्राइब अब इसी नमबर करना है हाँ और ऑभी सेंड करता हूं तो दोस्तों उन्हों उन्हें हमसे फोटो वोटशाप मगले तो मैं उनके पास सेंड कर देता हूं क्यूए हमें नोट बेचना है इसलिए हमें सेंड करना भी होगा है कि अ– है कि है हलो है हमा यह है हाज जी सर मैंने आपके पास वोट्सप सेंड कर दिया जी सर जी सर कितना टाइम लगेगा तो सर हमें तब तक यह बता दीजिए इस नोट इतना किस परकार खास हो गया कि इतना डिमांड इस नोट का बढ़ गया इस नोट की पूर्जा होती है जी कहां पर इस नोट इतना डिमांड में आ गया सर जो सरकार्त खरीदने लग गया तो मेरे पास दिने नहीं है कि कंपनी के ओटर फूल करने होते हैं जी सर कोई दिकतना है सर तो हमें कंपनी के बारे में वह बता दीजिए सर कितना प्राइज लगता है तो सर इसको हम अपने अकाउंट में या हमारे पास किस परकार आएगा और हम नोट को कहां पर देने आयना पड़ेगा कंपनी के लोग आएंगे सर आपका थोड़ा आवाज क्या पता नेट्रक में नहीं हो क्या है आवाज दी में आ रहा है तो कंपनी के लोग हमारे पास आएंगे फिर सब्सक्राइब करने होगे उससे मेरा रजिस्ट्रेशन होगा जी सर एसा नहीं त्योग्कि फ्रोड हो जाता सर द्भांश में नहीं दूँगा बहुत बहुत धन्यवाद आपको बहुत बहुत दन्यवाद में आपको नोट नहीं दूगा आप यह रेजिस्ट्रेशन वाले फ्रोड लोग हो तो दोस्तों देख सकते हो किस परकार यह लोग फ्रोड करते हैं यह पांच रुपे वाले टेक्टर वाला नोट जिस पे किसान का फोटो है बोर से जब बा से बात करते हैं तो वो लोग एडवांस पेमेंट बता देते हैं दोस्तों तो सबस्ता जाहिर सा है यह फ्रोड लोग है इसे फ्रोड लोग से हमें बचना है दोस्तों तो दोस्तों वीडियो में बस इतना ही वीडियो अच्छा लगे तो लाइक से कमेंट जरूर करना और ज अजनेवा दोस तो